आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आप लोगों के साथ उड़द दाल से बनने वाले एकदम क्रिस्पी और स्वादिष्ट पकौड़े। ठंड के मौसम में गर्मा गर्म पकौड़ों का आनंद लेने में मज़ा ही आ जाता है और ठंड के मौसम में बारिश हो रही है तब तो पकौड़े चार चांद लगा देते हैं। हमेशा हम आलू प्याज के पकौड़े खाते हैं। एक बार आप मेरे बताए गए तरीके से उड़द दाल के बनने वाले एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम ही ज़्यादा मुलायम पकौड़े बना करके देखिएगा, यकीन मानिए आपकी भी ये बहुत ही जल्दी फेवरेट डिश बनने वाली है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं झटपट ये क्रिस्पी क्रिस्पी उड़द दाल से बनने वाले पकौड़े। मैं अंकिता आप सभी का ZAYKA WITH ANKITA में स्वागत करती हूँ। उड़द दाल के पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे धुली वाली जो उड़द की दाल होती है ना, जिसका छिलका निकला हुआ है, वो वाली दाल ली है और इसे मैंने ओवरनाइट सोक करके रखा था। आप चाहें तो दो घंटे से भी इसे भिगा करके रख सकते हैं। एकदम ज़्यादा सफ़ेद सफ़ेद हमारे उड़द की दाल अच्छे से भीग करके रेडी हो चुकी है। उसके बाद हमने एक बार और अच्छे से इसे वॉश कर लिया था। अब हम इसे मिक्सी ग्राइंडर में डाल करके अच्छे से पीस लेंगे। अगर आप छिलके वाली उड़द की दाल ले रहे हैं तो इसे अच्छे से वॉश कर लीजिएगा और उसका छिलका निकालने के बाद आप इस तरह से इसके पकौड़े बनाइएगा। यकीन मानिएगा कि ये वाली पकौड़े की डिश आपकी फेवरेट होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होती है। सबसे पहले हम उड़द की दाल को अच्छे से मिक्सर में पीस लेंगे। एकदम चिकना हमें नहीं पीसना है, थोड़ा सा हम इसे दरदरा पीसेंगे, बिल्कुल इसी तरह से। आप ये देखिए, एकदम आइसक्रीम की तरह वाइट हमारा जो पेस्ट बन करके रेडी हुआ है। बहुत कम पानी डालकर ही पीसना है, बिना पानी के भी आप पीस सकते हैं। अगर नहीं पीस रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। मैं आपको बर्तन में ट्रांसफ़र करके दिखाती हूँ। देखिए, बिल्कुल इसी तरह से भी आपको फिट करके रेडी करना है। यहाँ पे मैंने सभी उड़द की दाल को अच्छे से मिक्सर में पीस लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे बारीक कटे हुए प्याज, थोड़ी सी यहाँ पे मैंने मेथी के पत्ते लिए, साथ ही धनिया पत्ते और टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च ली है। यहाँ पे मैंने दो प्याज को बारीक कट करके रखा था, साथ ही एक मुट्ठी मैंने मेथी के पत्ते लिए हैं। विंटर का सीज़न है, मेथी मार्केट में आसानी से मिल जाती है। मेथी बिल्कुल आप डालिएगा, टेस्ट में चार चांद बढ़ा देगी। धनिया, मेथी, उसके साथ हरी मिर्च और प्याज को मैंने इसमें डाल दिया है। इसके बाद हम यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, ऑप्शनल है, अगर आप हरी मिर्च ज़्यादा डालते हैं तो लाल मिर्च का पाउडर स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच धनिया का पाउडर डाला था, एक छोटा चम्मच यहाँ पे जीरा डालेंगे। आप चाहें तो भुना हुआ जीरा का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब सभी को हम हाथों की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आज के जो पकौड़े हैं एकदम फ्लफी बन करके तैयार होंगे, जो ऊपर से एकदम क्रिस्पी रहेंगे, लेकिन हम इसमें किसी भी प्रकार का सोडा यूज़ नहीं करेंगे। एक ही डायरेक्शन में हमें इसे अच्छे से फेंटना है। जितना ज़्यादा अच्छे से हम इसे फेंटेंगे उतने ज़्यादा अच्छे हमारे पकौड़े बन करके तैयार होंगे। इस तरह से पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम इसे एक ही डायरेक्शन में फेंटेंगे। स्टार्टिंग में जब आप फेंटना शुरू करेंगे तब आपका जो पेस्ट है वो थोड़ा सा हैवी रहेगा, लेकिन जैसे जैसे आप फेंटते जाएंगे ये बहुत ही ज़्यादा हल्का हो जाएगा। इसे चेक करने के लिए हमें एक कटोरे में पानी ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा पकौड़े का बैटर डालेंगे। ये देखिए अभी पानी में तैर नहीं रहा है, इसका मतलब ये है कि हमें इसे थोड़ा सा और फेंटना है। वापस से हम एक ही डायरेक्शन में फेंटना शुरू कर देंगे। जितना अच्छे से हम फेंटेंगे उतना हल्का हमारा पकौड़ा बन करके तैयार होगा। पकौड़े बनाने का फंडा ये है कि जैसे ही हम इसे तेल में डालते हैं वो सतह में तैरना चाहिए, जिससे पकौड़े अच्छे से होते हैं, साथ ही तेल ज़्यादा एब्जॉर्ब भी नहीं करते। तो यहाँ पे परफेक्टली हमने इसे फेंट लिया है, देख सकते हैं ऊपर में अच्छे से तैर रहा है। अब बस हम इसे फटाफट पकौड़े बना लेते हैं। पकौड़े बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक लोहे की कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लिया, जिसमें मैंने तेल डाल के इसे अच्छे से गर्म किया है। यहाँ पे अभी फ्लेम को मीडियम रखना है और थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन हम टर कर लेंगे और तेल में हम इसे छोड़ते जाएंगे। अगर आपका हाथ में चिपक रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा हाथ में पानी लगा सकते हैं। उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके पकौड़े बनाना शुरू करेंगे। बहुत ही आसानी से बनता है। अगर आप चाहें तो एक चम्मच की सहायता से भी आप बैटर को तेल में डाल सकते हैं। जिस तरह से हम भजिया बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से हमें पकौड़े बनाना है। एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम ज़्यादा फ्लफ़ी हमारे पकौड़े बन करके रेडी होंगे। तो यहाँ पे फ्लेम को मीडियम रखना है और एक बार में जितने पकौड़े बने उतने ही डालना है, ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो ये आपस में चिपकेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पकौड़े हैं उसका जो कलर है वो थोड़ा-थोड़ा चेंज होना शुरू हो चुका है। हल्के हाथों से हम इसमें चम्मच चलाएंगे और उसके बाद चेक करेंगे कि ये नीचे से कुक हुआ है या नहीं। ये देखिए, इस तरह से अगर आप फेंट के बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी नीचे चिपकेगा भी नहीं और बहुत ही आसानी से आप इसे पलट सकते हैं। यकीन मानिए ये रेसिपी एक बार आप अपने घर में बना के देखिएगा, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और फटाफट बनती है। पकौड़ों के टेस्ट से काफ़ी अलग इसका टेस्ट होता है। पाँच मिनट में ही ये काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो जाएगी और आप इसे गर्मा गर्म ही इंजॉय करिएगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके ये तैयार होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे जो पकौड़े हैं काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। तो बस अब हम इसे फटाफट बाहर निकाल लेते हैं। पकौड़ों के साथ खाने के लिए यहाँ पे मैं टमाटर की चटनी बनाऊंगी। इसके लिए यहाँ पे मैंने चार टमाटर लिए हैं, चार हरी मिर्ची लिए हैं, साथ ही थोड़े से लहसुन और धनिया के पत्ते लिए हैं। सभी को मिला करके हम मिक्सी में पीस लेंगे। साथ ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, जिससे कि हमारी फटाफट टमाटर की चटनी बन करके तैयार हो जाएगी। और ये देखिए एकदम ही टेम्पटिंग हमारी टमाटर और हरी मिर्च की चटनी बन करके तैयार हो चुकी है। तो चलिए फटाफट अब हम अपनी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे उड़द दाल के एकदम क्रिस्पी पकौड़े बन करके तैयार हो चुके हैं, जिसके साथ हमारे पास धनिया, मिर्च और टमाटर से बनने वाली फटाफट चटनी भी रेडी है। तो आप भी इसे एंजॉय करिए और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। जल्दी मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।